बिहार में बाढ़ की खबर से शुरुआत करते हैं। बिहार के 19 जिले बाढ़ की चपेट में हैं। नेपाल में 60 घंटे लगातार बारिश के बाद नेपाल से जुड़ने वाली तमाम नदियों में अचानक जल स्तर बढ़ गया, गाँव के गाँव डूबते चले गए। दरअसल नेपाल से पानी का दबाव बढ़ा। बिहार में कई जगहों पर तटबंध, दरभंगा, सीतामढ़ी, शिवहर, बेतिया में कई जगहों पर बागमती, कोसी और गंडक नदी पर बने तटबंध जो हैं वो टूट गए हैं, जिससे कई गांवों में पानी भर चुका है। बाढ़ की विभीषिका को देखते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बाढ़ प्रभावित इलाकों का हवाई सर्वे करने निकल पड़े हैं। तो ये संकट एक दो नहीं उन्नीस जिलों में नजर आता है, जहाँ पर अब पानी ही पानी है। बाढ़ का संकट गहराता हुआ कई निचले इलाके जहाँ पर लोगों के आशियानों तक पानी पहुँच चुका है और ये संकट और गहराता हुआ भी नजर आ रहा है। तो बिहार की ये स्थिति क्यों, बिहार में ये बाढ़ क्यों? नेपाल में दरअसल देखिए भारी बारिश हुई है, उसका असर बिहार में भी अब दिख रहा है। लगातार साठ घंटे बारिश हुई, कोसी नदी में पानी आया, जिसकी वजह से नदियाँ उफान पर हैं और उफान पर होने की वजह से भी ये खतरा जो है मंडरा रहा है। गंडक में भी रिकॉर्ड पानी दर्ज किया गया और उसके बाद अब जो है अलग-अलग जगहों पर जहाँ तटबंध टूटे हैं, निचले इलाकों में पानी जाने का खतरा मंडरा रहा है। खतरे के निशान पर कई नदियाँ हैं, जैसे गंडक आप देख लीजिए, डुमरिया घाट जो है वो खतरे का स्तर जो बासठ था, अभी मौजूदा स्तर करीब तिरसठ दशमलव सात आठ परसेंट हो गया है। तो ये अलग-अलग जगहों की भी हम आपको बता रहे हैं कौन-कौन सी नदी जो उनका दरअसल खतरे का निशान जो था उससे ऊपर उठती हुई, ऊपर बहती हुई नजर आ रही हो। कोसी का भी हाल ऐसे ही है, जो खतरे का स्तर है वो तैंतीस दशमलव आठ पांच था, लेकिन वो उससे बढ़ चुका है। वहीं आप देखिए अलग-अलग जगहों पर हम आपको दिखाएँ नदियों की स्थिति इस वक्त क्या है और इसी बढ़ते जलस्तर की वजह से निचले इलाकों में खतरा बढ़ता जा रहा है। लोगों के गांवों घरों तक पानी अब इस वक्त पहुँच चुका है। बागमती का भी यही हाल है, कमला बलान का भी, यानी जो छोटी-छोटी नदियाँ हैं वो उफान पर हैं। लगातार बारिश की वजह से, जो नेपाल में लगातार बारिश हुई उसकी वजह से ये नदियाँ उफान पर हैं और बाढ़ का संकट बिहार में गहराता हुआ नजर आ रहा है। कमला बलान में भी हम आपको दिखा रहे हैं, बिहार में एक के बाद एक बाँध भी टूटे हैं। गंडक नदी में बाढ़ के कारण बेतिया में एक और बाँध टूट गया और अपने साथ बर्बादी ले आया। देखिए संवाददाता शशि भूषण की प्रभावित क्षेत्र से ये ग्राउंड रिपोर्ट।
इस वक्त हमारी मौजूदगी बेतिया के पीड़ी तटबंध पे है, जहाँ एक बड़ा हिस्सा पटजिरवा के पास से टूटा है। बीती रात ये तटबंध टूट गया। इस पर पिछले कुछ घंटों से दबाव था और आपको हमारे सहयोगी नदीम दिखाएँगे। दाहिनी तरफ सबसे पहले कैमरे को पैन करते हैं। ये पूरा गंडक है और गंडक नदी उफान पर है इस वक्त भी, और उससे रिहायशी इलाकों को बचाने के लिए ये पीड़ी तटबंध बनाया गया है। लेकिन तटबंध का एक बड़ा हिस्सा, तकरीबन कह सकते हैं कि 50 से 60 मीटर का ये हिस्सा जो है वो बीती रात बहा और अभी पानी की धार देखिए जो रिहायशी इलाकों की तरफ जा रही है और ये गंडक का पानी उन इलाकों में जा रहा है जहां पर पांच पंचायतों की लाखों की आबादी प्रभावित हो रही है। लगभग 20 से 25 पंचायत हैं जो इस वक्त गंडक की धार के बीच में आ गए हैं, या यूं कह लीजिए कि वहां तक गंडक का पानी, बाढ़ का पानी पहुंचा है। और देखिए रफ्तार क्या है पानी की, जो कैमरे के जरिए फोकस करके लगातार नदी में दिखा रहे हैं आपको। और जिला प्रशासन अलर्ट पे है। जो दूसरी तरफ हमारे मौजूदगी है जहां तटबंध टूटा है, उसके ठीक सामने हम आपको दिखाते हैं, अपने ठीक पीछे ये देखिए वहां पुलिस की मौजूदगी है। जहां इस वक्त हम मौजूद हैं वहां भी पुलिस प्रशासन की मौजूदगी है। थोड़ी देर पहले जो पश्चिम चंपारण के डीएम हैं उन्होंने इस जगह का जायजा लिया है। जल संसाधन विभाग के अधिकारियों के आने का अभी इंतजार हो रहा है, क्योंकि यहाँ कोई भी अभी तक जो तटबंध को सुरक्षित करने के लिए काम की शुरुआत होनी चाहिए थी या इसको रोकने के लिए जो जरूरी कदम है वो नहीं उठाया गया है। और थोड़ा और आगे की तरफ चलते हैं, हालांकि आगे जाना बेहद खतरनाक है क्योंकि हमारे सामने रह रह करके तटबंध का जो हिस्सा टूटा है वहां से धसान हो रही है मिट्टी की, तो आगे जाने की मनाही है। लेकिन हम आपको दिखा रहे हैं जहां तक कैमरे की नजर जाती है वहां तक मकान और रिहायशी इलाका नजर आता है और साथ ही साथ जो लोग हैं वो भी फंसे हुए हैं। सहयोगी कैमरा पर्सन नदीम आलम के साथ शशि भूषण, Aaj Tak।
सीधे रुख शशिभूषण का कर लेते हैं, वो हमारे साथ उस वक्त जुड़ भी चुके हैं, बेतिया में उनकी मौजूदगी है। शशिभूषण, जो हालात हम देख रहे हैं किस तरह से कई नदियां जो है वो तटबंध तोड़ चुकी हैं, पानी का बहाव बहुत तेज है और कई गांव अब इसकी चपेट में है। वो अलग बात है मुख्यमंत्री हवाई सर्वेक्षण कर रहे हैं, लेकिन जमीन पर लोगों को कितनी राहत अभी तक मिल पाई?
देखिए, राहत जो है अर्पिता, अब वो मुआवजे के तौर पे, मतलब जो राशन, खाने पीने की चीजें या फिर रिलीफ कैंप में जो सुविधाएं मिलती हैं, अब उसी तौर पे मिलनी है। अब जो पानी चला गया है निचले इलाकों में, वो पानी अब बहुत जल्दी निकलना नहीं है। और देखिए अभी भी पानी बदस्तूर नीचे की तरफ जा रहा है, मतलब जो ग्रा, ग्रामीण इलाके हैं उन इलाकों में फसल तो बर्बाद हो ही गई है, लोगों के घर बार में पानी प्रवेश कर चुका है बाढ़ का, और अब उनके लिए चुनौती यह है कि जिंदगी कैसे बचाएं, अपनी जिंदगी भी बचानी है और साथ ही साथ जो उनके मवेशी हैं, जानवर हैं, उनको भी बचाना है। तो अब चुनौती सरकार के सामने ये है कि उन लोगों तक कैसे फौरी तौर पे मदद पहुंचाई जाए। और नीतीश कुमार आज निकले हैं एरियल सर्वे के लिए, उम्मीद की जा सकती है कि जब वो लौटेंगे आज पटना तो वो अधिकारियों के साथ एक बड़ी बैठक भी करेंगे।
ठीक है, ठीक ठीक है, ठीक है, सहरसा का भी रुख जरा कर लेते हैं।
अर्पिता जी।
रोहित हमारे साथ, हमारे सहयोगी उस वक्त वहां पर मौजूद हैं। रोहित, वहां पर क्या हालात है?
अर्पिता,
रोहित।
अर्पिता, आवाज आ रही है मेरी?
जी जी जी।
अर्पिता, देखिए, सहरसा हो, सुपौल हो और कोसी के जितने तमाम इलाके हैं वहां पर हालत इतनी ज़्यादा खराब है क्योंकि पानी का कुछ स्तर जो है वो कम होना शुरू तो हुआ है, लेकिन उसके बाद सामने आ रही है बर्बादी की तस्वीरें। और आप देखिए, इस वक्त हम महिषी प्रखंड में हैं और महिषी प्रखंड में भी देखिए चारों तरफ आप जिधर जाएंगे उधर देखेंगे आपको उधर पानी ही पानी केवल नजर आएगा। और पिछले दो दिनों पहले जिस तरीके से कोसी बराज से लगातार पानी छोड़ा गया है, उसके बाद कई जगहों पर जो है वो पूरा गांव के गांव जलमग्न हो गए हैं। लाखों की आबादी जो है वो प्रभावित हुई है और आने जाने का कोई साधन अब नहीं बचा है। ये एक सड़क थी, जो सड़क मार्ग आप देख सकते हैं पूरी तरीके से ये पानी में डूब गया है। इसीलिए अब लोगों को नाव का सहारा लेना पड़ रहा है। और आपको पीछे दिखाते हैं, कुछ लोग इंतजार कर रहे हैं कि अपना कुछ सामान लेकर जो है वो अपने घरों पर जा सके, क्योंकि जो ज़रूरी जो चीज़ें हैं, खाने पीने की चीज़ें, वो लेकर लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं। और इसी तरीके से अब नाव का ही सहारा लेकर इनको अपने घरों पर जाने का जो व्यवस्था करनी पड़ेगी, क्योंकि पूरा घर जो है इनका पानी में जो है वो डूबा हुआ है। और यही हालात जो है अभी इस वक्त कोसी के जो बेल्ट है उसके पास जितने भी जिले हैं वहां इसी तरीके के हालात गंभीर बने हुए हैं। अर्पिता।
रोहित, अब जिस तरह आप तस्वीरें दिखा रहे हैं, ये एक दरअसल सड़क आप बता रहे हुआ करता था, लेकिन अब यहाँ पानी की स्तर इतना ज्यादा हो गया है कि अब नाव के सहारे लोगों को सफर करना पड़ रहा है। और ये तीन तस्वीरें भी हम आपको दिखाते हैं। नीतीश कुमार हवाई सर्वे कर रहे हैं, सहरसा में ही चिराग पासवान भी पहुंचे। बाढ़ प्रभावित क्षेत्र में दरअसल चिराग पासवान और वो भी बोट के जरिए दिख रहे हैं। वहीं बुलेट से जायजा लेते हुए पप्पू यादव नजर आए, लोगों से बातचीत करते हुए नजर आए, समझते नजर आए कि आखिरकार हालात क्या हैं। लेकिन पूरा uttar bihar जो है वो पानी पानी नजर आता है, सड़कें पानी में डूब चुकी हैं, गांवों में, गांव के गांव पानी में डूबे नजर आ रहे हैं, गांव में पानी घुस चुका है।
कारगिल दी।